फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Cybotech education group में। आज का जो ये वीडियो लेसन है वो foxpro के ऊपर बेस्ड है। आज हम लोग foxpro में फंक्शन बना के, अपना फंक्शन बना के किसी नंबर को चेक करेंगे कि वो prime है या नहीं है। तो पहले हम लोग फंक्शन बना लेते हैं prime के लिए, जिसके लिए सपोज हमको prime नाम से एक फंक्शन बनाना है तो मॉडिकॉम prime हम लोग लिखते हैं ताकि prime डॉट पी आर जी आपका सामने आ जाए। जिस नाम से फंक्शन बनाना है ना उसी नाम से आपका पीआरजी फाइल भी बना होना चाहिए। ये पहला लिमिटेशन है foxpro में फंक्शन बनाने का, ठीक है। अब यहाँ पे मैं फंक्शन का नाम भी मुझे prime ही रखना होगा और ये एंड फंक्शन से बंद हो जाएगा, ओके। अब जो है यहाँ पे मैं पैरामीटर के थ्रू नम नाम का एक वेरिएबल ले लेता हूं ताकि prime को जब मैं कॉल करूं ना, तो prime को जब कॉल करूं तो ये बताए नम को चेक करके कि भाई नम prime है कि नहीं है। अब देखिए, कोई भी नंबर prime तब होता है जब उसका एग्जैक्टली दो फैक्टर हो, एक तो एक और दूसरा वो नंबर इटसेल्फ। एक उस केस में सिर्फ एक ही फैक्टर रखता है, एक, इसलिए एक prime नहीं है। लेकिन सेवन, नाइन, नाइन भी नहीं, सेवन, इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन, ये सब का आप देखेंगे फैक्टर, तो फैक्टर एक से लेके नंबर तक चलता है। और एक आप देखेंगे तीन के केस में कि एक से लेके तीन तक में एक और तीन, यही दो मात्र फैक्टर है, इसलिए तीन जो है वो prime है। पाँच के केस में ही वही चीज़ है, एक से लेके पाँच तक के बीच में एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पाँच नंबर है, लेकिन पाँच का फैक्टर सिर्फ एक और पाँच है, क्योंकि फैक्टर कौन होता है तो जिससे वो नंबर कट के जीरो रिमाइंडर दे। तो एक तो सामान्य सा लॉजिक है कि मुझे लूप चलाना होगा। अब लूप चलाने के लिए आप फॉर स्टेटमेंट यूज़ कर सकते हैं, while statement, do while statement भी यूज़ कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हाँ, जो मैं लूप चलाऊंगा वो for i equals one to num चलेगा। एक मुझे काउंट करने के लिए फैक्टर को एक मैं वेरिएबल ले रहा हूँ सी एफ, जिसको मैंने इनिशियलाइज कर दिया है जीरो से, जीरो से ही इसलिए क्योंकि काउंटिंग का जो भी वेरिएबल होता है ना उसको जीरो रखना पड़ता है ताकि जो काउंटिंग हो वो एग्जैक्ट काउंटिंग हो, ठीक है। अब आई जो एक से नम तक चल रहा है, आई का हर एक वैल्यू एक दो तीन चार पाँच डॉट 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 नम तक, वो सारा फैक्टर कोई ज़रूरी नहीं है। तो मैं चेक कर लेता हूँ कि अगर नम का जो वैल्यू है उसमें अगर आई के वैल्यू से डिवीजन ऑपरेशन परफॉर्म करने पर रिमाइंडर जीरो आए तो उस केस में सी एफ के वैल्यू को एक से बढ़ा दो, ठीक है, हो गया। लेकिन एक चीज और है, जब आप ऐसा कोड लिखते हैं, आपने नम में सपोज डाल दिया वन थाउजेंड, तो अब तो लूप वन से वन थाउजेंड तक चलेगा, लेकिन वन से वन थाउजेंड तक चलने में जब पहली दफा आई के वन के लिए नम कटेगा कंप्लीटली, मतलब कि I one जो है, आई का वैल्यू वन जो है वो फैक्टर है चूंकि नम का, तो सी एफ का वैल्यू जीरो से बढ़ के क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। सिमिलरली दो से भी, आई के दो से भी नम कटेगा, चूंकि नम में वन थाउजेंड है, ये याद रखेंगे, तो सी एफ का वैल्यू टू हो जाएगा। थ्री से वन थाउजेंड नहीं कटेगा, ठीक है, सी एफ का वैल्यू नहीं इंक्रीज होगा। लेकिन जब फोर से वन थाउजेंड कटेगा तो सी एफ का वैल्यू हो जाएगा टू से बढ़कर थ्री। लेकिन आप तो कह चुके हैं ना कि भाई एक से लेकर नम तक चलाओ, तो ऐसा नहीं हो चले, फालतू का लूप नहीं चले। इसके लिए मैं यहाँ कंडीशन लिख रहा हूं कि अगर सी एफ का वैल्यू दो से ज़्यादा हो जाता है तो उस केस में क्यों लूप चलेगा। दो से ज़्यादा होना इस बात का इंडिकेशन है कि नंबर prime नहीं है, तो यहां से एग्जिट कर जाओ। आप एग्जिट लिख सकते हैं या आप चाहें तो एग्जिट फोर भी लिख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। एग्जिट भी लिख सकते हैं, एग्जिट फोर भी लिख सकते हैं। चलिए एग्जिट सारे लूप में काम करता है। अब जो है ये काम आपने कर दिया। अब लूप से बाहर आने के बाद आप यहां पर लिखते हैं कि देखो अगर सी एफ का वैल्यू टू है ना, तो इसका मतलब है कि नंबर prime है, तो रिटर्न कर दो वन। ऐसा मेरा मानना है कि वन जो है ना वो मैं रिटर्न कर रहा हूं कि यस के लिए, अदरवाइज रिटर्न कर दो जीरो। और ये मैंने इफ को बंद कर दिया एंड if से। अब देखिए कंट्रोल डब्ल्यू करता हूं और अब मैं print prime करता हूं और एक prime number डालता हूं सेवन। अगर वन आ गया आउटपुट विंडो में तो इसका मतलब मेरा कोड सही है। देखिए बिल्कुल आउटपुट यहाँ पे देखिए वन आ रहा है, है ना। अगर यही वन के जगह पे मैं सेवेंटी डाल दूं ना तो देखिए आउटपुट जीरो आएगा। मतलब ये अपना काम बखूबी कर रहा है। प्रिंट अगर मैं यहाँ पे वन डालूँ ना तो वन भी prime नहीं है तो जीरो आना चाहिए। देखिए prime के केस में हर prime number के लिए वन आएगा। देखिए वन नाइन्टी नाइन के लिए भी वन आएगा। Prime number जब भी मैं डालूंगा इस फंक्शन को दूंगा तो ये वन देगा, लेकिन अगर prime number के अलावा कोई भी एक नंबर मैं दे दूंगा ना तो उसके लिए ये जीरो देगा। मतलब ये काम सही कर रहा है। अब बहुत सिंपल सा काम है, जब आपका ये लॉजिक बन गया तो मॉडिकॉम टेस्ट आप बनाइए, यूजर से आप एक नंबर लीजिए और यहां पे सीधा लिखिए। देखिए इफ, दो तरीके से देखिए काम होगा। एक तो आप रिजल्ट नाम का वेरिएबल ले लेंगे, सपोज रिजल्ट में आप रखेंगे prime और एन को पास कर देंगे। मतलब prime को आपने कहा कि लो बाबू तुम एन का वैल्यू रखो अपने पास, तुम उसके ऊपर अपना कैलकुलेशन करके जो भी तुम्हारा आउटपुट है आइदर वन और जीरो, या तो वन या तो जीरो, उसको रिजल्ट में दे दो। और यहाँ आप चेक करवा रहे हैं कि भाई अगर रिजल्ट का वैल्यू वन है ना, देन प्रिंट करो, क्या प्रिंट करो कि एन में जो वैल्यू है ना इज अ prime number, और नहीं तो नहीं तो प्रिंट करो कि एन में जो वैल्यू है is not a prime number, ऐसा आपने लिख दिया और इफ का एंड इफ आपने बंद कर दिया। अब देखिए डू टेस्ट करके, डू टेस्ट अब आप कोई एक नंबर 199 डालते हैं, देखिए मैसेज आ रहा है ना 199 is a prime number, लेकिन आप 1 डालते हैं तो देखिए मैसेज आ रहा है कि 1 is not a prime number. Thousand डालते हैं तो देखिए मैसेज आ रहा है कि thousand is not a prime number. अगर आप 18 डालते हैं तो 18 का आ रहा है 18 is not a prime number. अगर आप 7 डालते हैं तो 7 का आ रहा है 7 is a prime number. Simple है आपका। देखिए test dot P R G file बहुत सिंपल हो गया। prime का इसमें लॉजिक आपको दिखेगा ही नहीं। prime का लॉजिक तो एक्चुअली कहाँ रखा हुआ है, तो मॉडिकॉम वो prime डॉट पी आर जी में रखा हुआ है, जो इंडिपेंडेंटली बना हुआ है। अब यहाँ पे यहाँ पे भी आप चाहें तो फोर के जगह पर आप वाइल, डू वाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा कम कॉम्प्लिकेटेड बनाने के लिए आप ऐसा लिख सकते हैं, देखिए रिटर्न कर दो। क्या रिटर्न करना होगा, देखिए यहाँ तो सिंपल सा चीज़ है ना, आपको तो रिटर्न करना है या तो वन या फिर ज़ीरो रिटर्न करना है, ठीक है। तो आप चलिए इफ़ के थ्रू ही आप चाहे तो यहाँ पे डू केस भी कर सकते हैं, उसका वीडियो मैं अलग से दे दूंगा, या मैंने ऑलरेडी डू केस पे वीडियो बनाया है, आप लोग उसको देख लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि फंक्शन के थ्रू आप कैसे prime number निकाल सकते हैं foxpro में, कैसे आप अपना फंक्शन बना सकते हैं prime निकालने के लिए, ये बिल्कुल आप लोगों के समझ में आ गया होगा। और इससे फ़ायदा क्या है ये भी आप लोग समझ गए होंगे। जो भी मैं कॉन्सेप्ट देना चाह रहा था इस वीडियो के माध्यम से वो आप लोगों तक पहुंच गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम इस वीडियो को देखने के बाद हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, ताकि मैं उसमें कुछ सुधार कर सकूँ। कोई ओपिनियन, कोई सुझाव आपका हो तो उसको भी कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। जो लोग भी, जिन लोगों ने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा मोटिवेशन भी बना रहे वीडियो अपलोड करने का। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक्स, थैंक्स अ लॉट।